Hello everyone, welcome to logicpathshala channel. हमारा आज का टॉपिक रहेगा नेम चेंज्ड इन 2021। तो जिन जिन जगहों के नेम चेंज हुए हैं आज हम उनके बारे में बात करेंगे। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। So let's begin the session. Question number 1 is Facebook company has changed its name to a new name. तो उसका नया नाम क्या रखा गया है फेसबुक का? तो वे है आपका मेटा। अब हम बात करते हैं फेसबुक की। तो फेसबुक आपका क्या है, एक सोशल नेटवर्किंग साइट है जिसकी स्थापना हुई थी 2004 में। इसका जो हेडक्वार्टर है वे कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको? कैलिफोर्निया, जो कि आपका कहाँ पे है, यूएसए में, ठीक है। और इसके सीईओ कौन है? वो है आपके मार्क जकरबर्ग, ठीक है। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सो सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि जो आपका फैज़ाबाद रेलवे जंक्शन है जो कि आपका यूपी में है, इसका न्यू नेम क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number C, that is Ayodhya Cantt. तो जो इसका नेम चेंज करके रखा गया है वे है आपका Ayodhya Cantt. Question number third is Andaman and Nicobar island Mount Harriet's name has been change to what? तो जो माउंट हैरियट है जो कि आपको अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में देखने को मिलेगी, उसका नाम चेंज करके क्या रखा गया है? तो इसका जो नया नाम रखा गया है वह रखा गया है माउंट मणिपुर, ठीक है। अब अगर आ, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि जो अंडमान और निकोबार है इन्हें कौन सा डिग्री चैनल सेपरेट करता है। दूसरा आप मुझे ये बताएंगे कि दो आइलैंड्स और हैं यहाँ पे जिनके पिछले साल नेम चेंज हुए थे, जैसे कि आपका एक, एक आइलैंड था रोज़ आइलैंड, इसका क्या नाम रखा गया था, और एक आइलैंड कौन सा था आपका हैवलॉक आइलैंड, इनका नेम भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे जो कि चेंज हुए थे। Next question is Jim Corbett tiger reserve name to be change to a new name has given. तो जो जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व है इसका नया नेम क्या रखा गया है? <clears throat> तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option number A, that is Ramganga Rashtriya Udyan. तो इसका आंसर रहेगा Ramganga national park, that is option number A. The central government has launched the mid day meal scheme. What is the new name of meal scheme? तो इसका न्यू नेम क्या रखा गया है? तो वे है आपका पीएम न्यूट्रिशन स्कीम और उसे हम कहेंगे पीएम पोषण योजना। तो अगर हम बात करें आपके पीएम न्यूट्रिशन स्कीम की, तो इसमें क्या है आपका कि जो स्कूल के बच्चों के लिए चलाई जाने वाली मिड डे मील योजना को क्या अब नाम रखा गया है, पीएम पोषण के नाम से जाना जाएगा। और इसमें क्या होगा कि जो आपके प्री प्राइमरी एजुकेशन के तहत सरकारी और एडेड स्कूलों के बहुत से बच्चों को क्या देखने को मिलेगा, फ़ायदा देखने को मिलेगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर एक चंद्र क्रेटर का नाम किसके नाम पर रखा है?
तो आपने ये बताना है कि जो वहाँ पे लूनर क्रेटर का नाम साउथ पोल पे किस नाम पे रखा गया है। तो वह रखा गया है आपका option number B that is Matthew Henson. तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन बी। और जो आपका इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन है, इसका जो मुख्यालय है वह आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे? वो मिलेगा आपको पेरिस में, जो कि आपका किसकी कैपिटल है? आपकी फ्रांस की। ठीक है। Question number seven is Rajiv Gandhi Khel Ratna Puraskar का नया नाम किस नाम पर रखा जाएगा? तो इसका आंसर है आपका option number B that is Major Dhyanchand के नाम पर रखा गया है। और अगर हम इसकी बात करें इसके कुछ पॉइंट्स की, तो इसमें क्या बताया गया है कि जो केंद्र के सरकार ने खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदल दिया है, अब इसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाएगा। इससे पहले ये अवार्ड पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के नाम हुआ करता था। ठीक है, now moving to next question, what has become the new name of Afghanistan देश? तो आपने ये बताना है कि अफगानिस्तान देश का नया नाम क्या हो गया है। तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका option number B that is Islamic Emirates of Afghanistan. So so, आप मुझे इसमें वैसे लिखा गया बताया हुआ है कि जो अफ़गानिस्तान की जो राजधानी है उसकी जो कैपिटल है वे है आपकी काबुल और उसकी करेंसी क्या है आपकी अफ़गानी। Next question is Assam cabinet ने राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा है? तो इन्होंने राजीव गांधी नेशनल पार्क का नया नाम क्या रखा है? तो इसका आंसर है आपका option number D that is Orang national park. Now moving to next question, Jammu Kashmir और लद्दाख संयुक्त उच्च न्यायालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो जम्मू और Kashmir and Ladakh joint high court का नाम क्या रखा गया है, रीनेम क्या किया गया है इसे? तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका option number C that is Jammu Kashmir and Ladakh high court. Now moving to next question, Jammu Kashmir की चेनानी नाशरी सुरंग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो जो चेनानी नाशरी टनल है जम्मू कश्मीर की, इसका अब नया नेम क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number D that is Shyam Prasad Mukherjee tunnel. Next question is, Punjab के मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो पंजाब में जो मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम है इसका न्यू नेम क्या रखा गया है? तो किसके नाम पर रखा गया है इसका नाम? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका option number A that is Balbir Singh senior. तो इसका है option A.
Now moving to next question, railway Suraksha Bal का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो जो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स है इसका नया नेम क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number B, that is Bharatiya railway Suraksha Bal Seva. तो ये है आपकी Indian railway protection force services, that is option number B. Next question is which state government has named dragon fruit. तो जो आपकी किस राज्य की सरकार ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम फ्रूट रखने की घोषणा की है? तो वह कौन सी स्टेट है आपकी? तो वे है आपकी option number D, that is Gujarat. Next question is, इसमें क्या पूछा गया है कि जो वेहलर द्वीप है ओडिशा में, इसका नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो क्या रखा गया है इसका नाम? तो वे है आपका option number A, that is APJ Abdul Kalam द्वीप, that is APJ Abdul Kalam island. तो ये है आपका option number A. Next question is Andaman Nicobar के हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये मैंने आपसे पहले भी पूछा था, तो मैं इसमें आपको बता देती हूँ कि इसका नाम क्या रखा गया है। तो इसका आंसर है आपका शहदीप, शह, शहीद द्वीप। तो ये आएगा आपका शहीद, ये आएगा इसका, यहाँ पे मैं इसको पीडीएफ में चेंज कर दूंगी। तो ये है आपका शहीद द्वीप, ठीक है। Now moving to next question, Andaman and Nicobar में आपका नील आइलैंड है, इसका क्या नाम रखा गया है? तो इसका जो नाम चेंज करके रखा गया है वे है आपका Bhagat island, that is option number C. Now moving to next question, next question में क्या पूछा गया? अंडमान निकोबार के रोज आइलैंड का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number D, that is Netaji Subhash Chandra Bose island. जो सुभाष चंद्र बोस थे इन्होंने आईएनसी के प्रेसिडेंट कब रहे थे? ये 1938 में और 1939 में। जो 1938 का सेशन हुआ था वो हुआ था आपका हरिपुरा में, और जो 1939 का हुआ था वह हुआ था आपका Tripuri session. Now moving to next question, twentieth question में क्या पूछा गया है? उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी कांड का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो जो काकोरी इंसिडेंट हुआ था इसका क्या नेम कर दिया है नया? तो वह कर दिया है इन्होंने Kakori train action, that is option number B. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है आपसे? इसमें पूछा गया है कि जो विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम कौन सा, मोटेरा स्टेडियम, सरदार वल्लभ भाई पटेल का नाम क्या रख, रख, रखा गया है? तो क्या अब किया है इन्होंने चेंज? जो सर ये आपका मोटेरा स्टेडियम था इसका न्यू नेम क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number B, that is Narendra Modi. 22 is प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को मिलाकर किस नाम से नया चैनल लॉन्च किया है?
तो जो आपका लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी का मर्जर हो गया था, तो अब जो नया चैनल लॉन्च किया है तो वह कौन सा किया है उन्होंने? तो इसका आंसर है आपका option number C that is Sansad TV. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है, उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ का नया नाम क्या रखा गया है? तो अलीगढ़ का क्या नाम रखा गया है नया? तो इसका आंसर है आपका option number C that is Harigarh. Now moving to next question, तो इसमें क्या पूछा गया है आपसे, पुणे में आर्मी स्पोर्ट इंस्टीट्यूट के परिसर में एक स्टेडियम का नाम किस टोक्यो ओलंपिक पदक विजेता के नाम पर रखा गया है? तो आपने ये बताना है कि जो पुणे के अंदर आर्मी स्पोर्ट इंस्टीट्यूट है, उस वहाँ पे जो स्टेडियम है उसका नाम टोक्यो ओलंपिक में जिन्होंने मेडल जीता है उनके नाम पर रखा गया है, तो वह कौन है? तो उसका उनका आंसर है आपका option number B that is Neeraj Chopra. आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इनका गोल्ड मेडल आया था, ये कौन सी गेम से एसोसिएटेड है, ठीक है। Now moving to question number 25, इसमें क्या पूछा गया है, इसमें उन्होंने पूछा है कि जो हिमाचल प्रदेश के रोहतांग सुरंग है that is Rohtang tunnel, उसका जो नया नाम है वह क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number D that is Atal tunnel. Delhi के जो प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number C that is Sushma Swaraj Bhavan. तो इन सुषमा स्वराज जी के नाम पे रखा गया है। Now moving to next question that is twenty seventh, आपकी जो एयरलाइन कंपनी है गो एयर का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो इसका आंसर है आपका option number A that is Go First. तो ये है आपका option A. Now moving to next question that is twenty eight, तो इसमें क्या पूछा गया है आपका, ministry of heavy industries and public enterprises का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इनका अब नया नाम क्या कर दिया गया है? तो इनका नाम कर दिया गया है ministry of heavy heavy industries. तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इस टाइम पे इनके जो मिनिस्टर हैं वे कौन हैं। Now moving to next question that is twenty ninth, Howrah कालका मेल ट्रेन का नाम का नया नाम क्या रखा गया है? तो हावड़ा कालका मेल ट्रेन का न्यू नेम क्या रखा गया है? आपके पास चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका option number C that is Netaji Express. Now moving to next question, question number thirtieth, ministry of human resource development का जो नया नेम है वह क्या रखा गया है? तो ये तो आप सभी को पता होगा। तो इनका रखा गया है new name ministry of education. और आप मुझे ये बताएंगे कि हमारे प्रेजेंट मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के मिनिस्टर कौन हैं।
Now moving to next question, Uttar Pradesh के झांसी रेलवे स्टेशन का नया नाम क्या रख, क्या रखा जाएगा? तो क्या रखा जाएगा? तो इसका आंसर है आपका option number D, Lakshmibai junction. आप मुझे ये बताएंगे कि लक्ष्मीबाई का बर्थ प्लेस कहाँ का है। Now moving to next question, New Delhi के प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका Supreme Court metro station, that is option number C. Next question is, Facebook के क्रिप्टो करेंसी लिब्रा के नाम बदलकर क्या नाम रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number A, that is time. Next question is, Firoz Shah Kotla stadium का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो आपके पास चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका option number A, that is Arun Jaitley stadium. ठीक है, इसके आगे आपका स्टेडियम भी है। Next question is, Agartala airport का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number D, that is Maharaja Bir Bikram airport. Next question is, इसमें क्या पूछा गया है आपसे कि मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? आपके पास चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका option number B, that is ministry of ports shipping and waterways. आप मुझे ये बताएंगे कि इसके एट प्रेजेंट मिनिस्टर कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन is, Uttar Pradesh के मडुवाडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका option number C, that is Banaras. Next question is, Swachh Bharat Abhiyan का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो स्वच्छ भारत का अभियान का नाम भी बदल दिया गया है, तो वह क्या रखा गया है? तो वह रखा गया है आपका option number C, that is Sundar Bharat. ठीक है। Next question is question number 39, Madhya Pradesh के होशंगाबाद शहर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका आंसर है आपका option number A, that is Narmadapuram. तो ये रहेगा इसका answer. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है कि जो दिल्ली के पर्यावरण भवन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो वह क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number B, that is Pandit Deendayal Antyodaya Bhavan. तो इसका आंसर है option number B. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है कि जो उत्तर प्रदेश के अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो अयोध्या एयरपोर्ट जो कि आपका यूपी में है, इसका क्या नाम रखा गया है नया? तो वह आपका रखा गया है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अड्डा, ठीक है, हवाई अड्डा। Now moving to next question, question number 42, इसमें क्या पूछा गया है आपसे, कर्नाटका सरकार ने हुबली रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया है? तो ये आपका उन्होंने किया है option number B that is Shri Siddharoodha Swami ji के नाम पे इन्होंने रख दिया है इसका नाम, ठीक है। Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है आपसे, कर्नाटका सरकार ने हावेरी हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया है? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका option number A that is Mahadevappa Mylara. तो इसका है आपका option number A. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है आपसे, तो इन्होंने पूछा है कि कर्नाटका सर क्वेश्चन नंबर 44 में पूछा गया है कि जो ट्रेन 18 का नाम बदलकर क्या रखा गया है, तो इसका जो नया नाम रखा गया है वह रखा गया है आपका Vande Bharat Express, that is option number C. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है, किस शहर के सर्कुलर रोड चौक का नाम बदलकर अटल जी चौक कर दिया गया है? तो इसका आंसर आप सभी को पता होगा, तो वे है आपका option number B that is Jammu. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है आपसे, रक्षा अध्ययन एवं विश्लेषण संस्थान का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया गया है? तो इसका आंसर है आपका option number D that is Manohar Parrikar. अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें आपसे पूछा गया है कि जो गोरखपुर एयरपोर्ट है जो कि आपका यूपी में है, इसका जो नेम चेंज कर कर किन के नाम पे रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number A that is Mahayogi Gorakhnath airport. Now moving to question number 48, इसमें क्या पूछा गया है, राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान that is N I F M, जिसे हम बोलते हैं national institute of financial management, तो का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो वह रखा गया है आपके option number B that is Arun Jaitley ji के नाम पे। Next question is Kolkata port का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो जो कोलकाता पोर्ट है इनका जो नेम चेंज किया गया है, तो अब जो नया नेम है वह क्या है? तो वे है आपका श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट। तो ये मैं आपको पहले भी करवा चुकी हूँ। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि हमारे जो मेजर पोर्ट्स हैं वह कितने हैं, और आप मुझे ये भी बताएंगे कि रिवराइन पोर्ट किसे कहते हैं। Now moving to next question, question number fiftieth is Chennai railway station का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो चेन्नई रेलवे स्टेशन का नया नेम क्या है? तो वे है आपका option number A that is Puratchi Thalaivar doctor M G Ramachandran station, ठीक है।
स्ट्रेल। तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फ़र्स्ट पे। इसमें क्या पूछा गया है? इसमें यह पूछा गया है कि छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इनका जो न्यू नेम रखा गया है, वह रखा गया है Chhatrapati Shivaji Maharaj international airport, that is option number A. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है आपसे, उत्तर प्रदेश के इकाना अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number A, that is Atal Bihari Vajpayee अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम। ठीक है, Atal Bihari Vajpayee international stadium, that is option number A. Question number fifty three is, इन्होंने पूछा, इसमें क्या पूछा गया है कि जो झारसुगुड़ा हवाई अड्डा है, आपका एयरपोर्ट है, इसका जो न्यू नेम रखा गया है वह क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number A, that is Veer Surendra Sai हवाई अड्डा। ठीक है, now moving to next question, that is fifty fourth. इसमें क्या पूछा गया है, बुंदेलखंड एक्सप्रेस के ना का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका न्यू नेम जो रखा गया है वे क्या है? तो इसका आंसर है आपका option number D, that is Atal Path. Next question is fifty fifth, इसमें पूछा गया है राजस्थान के मियो का बड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो वह किया गया है आपका option number C, that is Mahesh Nagar. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है, किस शहर से सिटी चौक का नाम बदलकर भारत माता चौक कर दिया गया है? तो वह किसका किया है? तो इसका आंसर है आपका option number B, that is Jammu. Next question is fifty seventh, जिसमें हमें क्या पूछा गया है, असम के बोगीबील पुल का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी, ये रखा गया है Atal Setu. Next question is, New Delhi स्थित विदेश सेवा संस्थान का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो फॉरेन सर्विस इंस्टीट्यूट जो कि आपकी न्यू दिल्ली में है, इसका अब न्यू नेम क्या है? तो वे है आपका Sushma Swaraj foreign service institution, that is option number C. Next question is India Broadcasting Foundation that is IBF का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका आंसर है आपका option number D, that is Indian Broadcasting and Digital Foundation. तो इसका आंसर है आपका option D. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है, आईपीएल टीम किंग इलेवन पंजाब का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका नाम कर दिया है इन्होंने Punjab Kings, that is option number A.
Question number 61 is Beti Bachao Beti Padhao अभियान का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका इन्होंने कर दिया है option number C that is Badlaav. Next question is sixty second, जिसमें हमें पूछा गया है किस मेट्रो का नाम राजा भोज के नाम पर रखने की घोषणा की गई है? तो किसकी की गई है? तो वे है आपका option number C that is Bhopal metro. Now moving to next question, what is the name of Babur road of Delhi? तो क्या है उनका, उसका नाम? तो वे है आपका option number A that is 5 August Marg. Next question is Haryana Ambala bus stand, bus stand का नाम चेंज कर कर क्या रखा गया है? तो वह आपका रखा गया है option number, option C that is Sushma Swaraj, ठीक है, तो इसका रहेगा option C. Now moving to question number 65, इसमें क्या पूछा गया है, मध्य प्रदेश के हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option A that is Atal Bihari Vajpayee railway station. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है आपसे कि what will be the name of Aurangabad, Aurangabad का नया नाम क्या होगा? तो वे है आपका option number C that is Sambhaji Nagar, Sambhaji Nagar, ठीक है, Sambhaji Nagar. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है, नेशनल हाईवे 703 ए ए इसका नया नेम क्या रखा, किसके नाम के पीछे रखा गया है? तो ये रखा गया है आपका option number C that is Guru Nanak Dev ji. Next question is Mumbai central railway station का जो रीनेम किया गया है तो इन्हें कि, किसके नाम पर रखा जाएगा, रखा गया है? तो ये है आपका, आपके पास चार ऑप्शन है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका option number C that is Nana Shankar Sheth, Seth, ठीक है। Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है, जो आपकी <clears throat> अयोध्या बस स्टॉप का नाम, नया नाम क्या रखा गया है? तो वे है आपका Ayodhya Dham, that is option number C. Now moving to next question, इसमें क्या पूछा गया है, दिल्ली का औरंगजेब रोड का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो वह रखा गया है आपका Kalam road, that is option number C. अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है हजरत, जो आपका हजरतगंज चौराहा जो कि लखनऊ में है, इसका नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option C that is Atal Chowk. Next question is Allahabad का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये तो आप सभी को पता होगा, ये बहुत न्यूज़ में भी था। तो इसका आंसर है आपका Prayagraj, that is option number C. Next question is what was the name of Kandla port? तो आपने ये बताना है कि जो कांडला बंदरगाह का नाम बदलकर क्या रखा गया है।
तो इसका अब नया नेम क्या रखा गया है? तो वे है आपका option number C that is Deen Dayal port. और इसे हम पहले पोर्ट वाले लेक्चर में इन चीज़ों को हम डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन is, next में आपसे पूछा गया है कि जो आपका एन आई एफ एम है, जिसे हम बोलते हैं national institute of finance management, का नया नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो ये क्वेश्चन हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, तो वे है आपके अरुण जेटली जी के नाम पे रखा गया है। Now moving to next question, Uttar Pradesh के मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है आपका C that is Pandit Deendayal Deendayal railway junction. Question number 76 is Uttar Pradesh के फैज़ाबाद का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो क्या न्यू नेम रखा है इन्होंने? तो वे है आपका option number B that is Ayodhya. Next question is आपका IPL team Delhi Daredevils का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो दिल्ली डेयर डेयर डेविल्स का क्या न्यू नेम रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option C that is Delhi Capitals. Next question is seventy question में आपसे पूछा गया है साबरमती घाट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो वह रखा गया है आपका option number C that is Atal Ghat. Next question में आपसे पूछा गया है आगरा एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number C that is Deen Dayal Upadhyay airport. Now question number eightieth is इसमें कानपुर का चकेरी एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका जो नया नाम है वह क्या है? तो इसका आंसर है आपका option number C that is Ganesh Shankar Vidyarthi airport. तो ये है आपका ऑप्शन सी। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है बरेली एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो क्या न्यू नेम रखा है? तो वे है आपका option number C that is Nath Nagari. Next question में आपसे पूछा गया है छत्तीसगढ़ के नया रायपुर नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो वह आपका रखा गया है Atal Nagar that is option number D. Next question में आपसे पूछा गया है आंध्र प्रदेश के कर्नूल हवाई अड्डे का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो किसके नाम पे रखा गया है? तो इसका आंसर है आपका option number D that is Narasimha Reddy के नाम पर रखा गया है। तो यहाँ पे आपका आज का लेक्चर ख़त्म होता है। इसमें हमने सारे प्लेसेस के जो भी नेम चेंज हुए हैं वह कवर कर दिए हैं। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching this session.